दोस्तों, आज मैं आपके सामने malena नाम की एक खूबसूरत औरत की कहानी बताने वाला हूँ, जिसे ना चाहते हुए भी सोसाइटी के कारण मजबूरन एक प्रोस्टिट्यूट बनना पड़ा था। मूवी की कहानी शुरू होती है 1940 के सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, जहाँ पर हम इटली के एक छोटे से शहर को देख पाते हैं, जहाँ पर रेनाटो नाम के एक छोटे से बच्चे को हम देख पाते हैं, जो अपने पिता के साथ साइकिल खरीदने के लिए आया था। इसके बाद रेनाटो अपने साइकिल को अपने दोस्तों को दिखाने के लिए ले जाता है। उसके दोस्तों को भी उसका साइकिल बहुत ही पसंद आता है। तभी अचानक उसका एक दोस्त कहने लगता है कि वो आने वाली है, सभी यहाँ पर शांत होकर बैठ जाओ। जिसके बाद हम malena नाम के एक बहुत ही खूबसूरत औरत को देख पाते हैं। उसके खूबसूरती के शहर के सारे लोग दीवाने थे, क्योंकि उसका स्टाइल ही सबसे अलग था। malena को देखने के बाद रेनाटो देखता ही रह जाता है। पहली नजर में रेनाटो को malena से लगाव हो जाता है, इसीलिए कई वाहनों से रेनाटो malena को बार बार देखने लगता है। मतलब दोस्तों वही बचपन का प्यार। malena के पिता एक स्कूल टीचर थे और रेनाटो उसी स्कूल में पढ़ता था। उसके पिता को कम सुनाई देता था, इसीलिए बच्चे malena के बारे में मजाक उड़ाया करते थे और उनको कुछ भी सुनाई नहीं देता था। और malena के हस्बैंड लंबे टाइम से वॉर में थे। एक दिन रेनाटो अपने पिता के पैंट को दर्जी के पास ले जाता है उसे काट के छोटा करने के लिए, ताकि वो उसे पहन सके, क्योंकि रेनाटो को लग रहा था कि वो अभी बड़ा हो चुका है और उसे छोटा पैंट नहीं पहनना चाहिए। जिसे जानने के बाद रेनाटो के पिता उसे बहुत ही पीटते हैं। इसी के बीच एक दिन रात में रेनाटो malena के घर के दीवार पे छेद करके उसे देखने लगता है। रेनाटो को पता चलता है malena बहुत ही अकेली है, क्योंकि उसके हस्बैंड बहुत दिन से घर नहीं आए थे और malena अपने हस्बैंड के दुख में खोई हुई थी। रेनाटो के फ्रेंड्स और शहर के लोग malena के बारे में तरह तरह की बातें कहा करते थे कि malena एक अच्छी औरत नहीं है। वही दूसरी तरफ रेनाटो malena को बहुत ही पसंद करने लगा था और उसका पीछा किया करता था। इसी के बीच एक दिन शहर में खबर आता है malena के हस्बैंड का देहांत हो चुका है युद्ध के दौरान, जिसे सुनने के बाद malena एकदम ही टूट जाती है, मानो कि उसके पास जीने का और कोई सहारा नहीं रहा। जिसके बाद रेनाटो malena के घर जाता है उसे दिलासा देने के लिए। रेनाटो कहता है कि मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, बस मुझे एक बार बड़ा हो जाने दो। लेकिन ये सब चीज रेनाटो का एक इमेजिनेशन होता है। इसके बाद रेनाटो चर्च जाता है और गॉड के सामने malena के लिए प्रे करता है और कहता है कि वो रोज आके गॉड के सामने कैंडल जलाया करेगा। इसके बाद रेनाटो फिर से malena को देखने के लिए उसके घर जाता है और उसके कपड़े को चुरा लेता है। जिसके बाद रेनाटो रात में malena को खुद के साथ इमेजिन करने लगता है। इसी के बीच एक दिन malena के पिता को एक चिट्ठी मिलती है, जिसके अंदर लिखा हुआ था शहर के सभी लोगों के साथ malena का अफेयर है और malena एक अच्छी औरत नहीं है। जिसके बाद उसके पिता malena के साथ सारे रिलेशन तोड़ देते हैं। जिसके बाद malena फिर से अकेली हो चुकी थी। इसके बाद एक दिन रेनाटो फिर से malena के घर जाता है उसे देखने के लिए। malena के घर में रेनाटो को एक कर्नल दिखता है। जिसके बाद रेनाटो को महसूस होता है कि टाउन के लोग सही थे, malena एक अच्छी औरत नहीं है और रेनाटो बहुत ही उदास हो जाता है। कर्नल जब घर के बाहर आता है तो वहाँ पर उसे एक डेंटिस्ट मिलता है, जो कहता है कि malena मेरी फियांसे है और तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। जिसके बाद उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है और पुलिस को आके सब कुछ शांत करना पड़ता है। इसके बाद शहर में खबर फैल जाती है कि malena का एक शादीशुदा आदमी से अफेयर है और इसके लिए malena को जेल भी हो सकती है। जिसके बाद malena को बहुत ही परेशानी फेस करनी पड़ती है। इसके बाद malena शहर के एक वकील के पास जाती है केस को लड़ने के लिए। malena वकील के पास मदद मांगती है और वकील मान जाता है।
Malena का वकील केस जीत जाता है और साबित हो जाता है कि डॉक्टर झूठ बोल रहा था। केस जीत जाने के बाद फीस के बदले में वकील malena के साथ जबरदस्ती करता है और malena भी लाचार थी, इसीलिए वो कुछ भी नहीं कर पाती। और ये सब चीज होते हुए रेनाटो दीवार के छेद से देख रहा था, जिसके बाद वो बहुत ही दुखी हो जाता है। इसी के बीच एक दिन malena को खबर मिलती है कि उसके पिता का देहांत हो गया है, क्योंकि युद्ध के दौरान शहर के ऊपर बम गिरने से उसके पिता की मौत हो गई थी। जिसके बाद malena एकदम ही अकेली और दुखी हो जाती है, क्योंकि उसके खुद का अपना बोल के और कोई नहीं रहा। और malena की पेंशन भी बंद हो गई थी क्योंकि उसके हस्बैंड की मौत हो गई थी। malena के पास अपने घर चलाने तक का पैसा नहीं था। एक दिन रात में malena इसके बारे में बहुत सोचती है। वो सोचती है अगर टाउन के लोगों को लगता है कि वो एक अच्छी औरत नहीं है तो यही सही। जिसके बाद malena अपने बालों को काट देती है, जिसका साफ मतलब था कि malena अब प्रोस्टिट्यूशन की तरफ जा चुकी है। नेक्स्ट डे malena अट्रैक्टिव कपड़े पहन के एक अलग ही रूप में बाहर निकलती है और एक कैफे में जाके बैठ जाती है। इसके बाद malena एक सिगरेट को निकालती है और शहर के सारे मर्द उसके पास आने लगते हैं, जिसका मतलब था शहर के सारे मर्दों को जो चाहिए था वो उन्हें मिल चुका है। लेकिन malena का ये बदला हुआ रूप रेनाटो को पसंद नहीं आता है। रेनाटो को बहुत ही दुख होता है और उसकी तबीयत भी खराब होने लगती है। लेकिन रेनाटो के पिता को सब समझ में आ गया था, इसीलिए रेनाटो को जो चाहिए था उसके पिता उसे दे देते हैं। जिसके बाद रेनाटो एक प्रोस्टिट्यूट को malena की तरह इमेजिन करके इंटीमेट होता है। शहर की सारी औरतें malena को बहुत ही नापसंद किया करते थे क्योंकि उनके हस्बैंड malena के पास जाया करते थे। इसीलिए एक दिन शहर की सारी औरतें malena को घसीटते हुए बाहर लाते हैं और उसे बहुत ही मारते हैं और malena के बालों को भी काट दिया जाता है। इसके बाद malena के पास शहर को छोड़ने के अलावा और कोई चारा नहीं था और रेनाटो मजबूर होकर सब कुछ देख रहा था और उसके पास और कोई चारा भी नहीं था। इसके बाद कुछ महीने बीत जाता है, लेकिन अचानक एक दिन malena का हस्बैंड शहर में लौट आता है और युद्ध के दौरान उसका एक हाथ भी चला गया था। malena का पति अपने घर जाता है, लेकिन वहाँ पर उसे कोई भी नहीं मिलता क्योंकि उसका घर अभी एक रिफ्यूजी कैंप बन गया था। इसके बाद उसका पति गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास जाता है और malena के बारे में पूछता है। ऑफिशियल्स कहते हैं कि तुम्हारी बीबी एक अच्छी औरत नहीं थी और तुम्हारे मरने के बाद वो एक प्रोस्टिट्यूट बन गई थी। शहर का कोई भी आदमी उसके पति को असली सच्चाई नहीं बता रहा था कि उसके जाने के बाद malena के ऊपर क्या क्या चीजें गुजरी थी। शहर के सभी मर्द उसे हवस की नजरों से देखते थे और उसका फायदा उठाना चाहते थे। उसका पति अपने दोस्तों के पास भी जाता है, लेकिन वो लोग भी उसका मजाक उड़ाते हैं और उसे थप्पड़ मार के नीचे गिरा देते हैं। और रेनाटो भी ये सब चीजें होते हुए देख रहा था। जिसके बाद रेनाटो तय करता है कि वो malena के बारे में सारी सच्चाई उसे बता देगा। इसीलिए रेनाटो malena के हस्बैंड को एक चिट्ठी देता है जिसके अंदर malena के बारे में पूरी सच्चाई लिखी हुई थी कि उसके साथ क्या क्या नाइंसाफी हुई थी, कैसे उसे मार के घसीटते हुए शहर के बाहर निकल दिया गया था। जिसके बाद उसका हस्बैंड अपने बीवी को ढूंढने के लिए दूसरे शहर चला जाता है और इसी के साथ एक साल बीत जाता है। एक दिन हम malena को अपने हस्बैंड के साथ शहर के अंदर आते हुए देख पाते हैं, जिसे देखने के बाद शहर के सभी लोग चौंक जाते हैं और रेनाटो भी वहाँ पर मौजूद था जो एक दूसरे लड़की के साथ रिलेशन में था। जिसके बाद शहर के सारे लोग malena को बहुत ही रिस्पेक्ट की नजर से देखने लगे थे। malena जब बाजार जाती है तब वही औरतें जिन्होंने उसको मारा था अपने दुकान से सामान खरीदने के लिए कहती है और malena को गुड मॉर्निंग भी विश करती है, जिसका मतलब था समय अभी बदल चुका है और सारे लोग अभी उसे प्रोस्टिट्यूट की नजर से नहीं देखते हैं।
इसके बाद घर जाते हुए malena के बैग से सारे फल नीचे गिर जाते हैं, जिसे रेनाटो देख लेता है और आगे आके malena की हेल्प करता है। जिसके बाद हम malena और रेनाटो को आमने सामने पहली बार बात करते हुए देख पाते हैं। malena रेनाटो को थैंक्स कहती है, जिसके बाद malena अपने घर की तरफ जाने लगती है। रेनाटो पीछे से malena को गुड लक कहता है, जिसके बाद malena मुड़ के एक स्माइल देती है और अपने घर की तरफ चली जाती है और रेनाटो भी वहाँ पर से जाने लगता है। मूवी के एंड में रेनाटो कहता है, मैं मेरी जिंदगी में बहुत सारे औरतों से मिला हूँ और वो सब मुझे पूछते थे क्या तुम मुझे याद रखोगे, लेकिन सच्चाई ये थी कि एक औरत थी जिसे मैं कभी नहीं भूल पाया और वो औरत थी malena. और मूवी यहाँ पर ही खत्म हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और उसी के साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आपको और भी अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं।